नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और मम्मी आ गई है वहाँ से, मम्मा जी कैसे, और बस आठ दिन रह के आई हैं ये। आठ दिन रह के आई हैं, नौवें दिन आ गई घर पे। और बस ये कपड़े वपड़े निकाल दिए मम्मी ने, जो जो उन्होंने दिए हैं मम्मा जी और ने, तो ये दिखा रही हैं। और आंटी जी हैं ये, और ये जेठानी दीदी। तो ये होता ही है जब मतलब <laughs> आते हैं कहीं से तो दिखाना क्या क्या दिया है, क्या क्या लिया है, तो ये सब होता ही है गाँव में। और गर्मी भी काफ़ी हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। बस गर्मी ने तो पूरी हद कर रखी है यहाँ पे, रिकॉर्ड तोड़ रखा। <laughs> तो जी इनकी बातें सातें चल रही है और इधर कपड़े वपड़े दिखाए जा रहे हैं। तो जी बस मम्मी आ गई थी वहाँ से और आते ही लग गई हैं अपने काम में। और यहाँ पे थोड़ी सी जगह है जहाँ पे गाँव में होता ही है, गोबर वगैरह डालते हैं या बटोड़ा वगैरह रखने के लिए। तो गोबर तो खैर, बटोड़ा तो खैर कौन ही रखता है अब, तो थोड़ी ज़्यादा सी है तो एक साइड में गोबर डाल लेते हैं और थोड़ी और बच रही है तो वहाँ पे बाजरा और चेरी वगैरह कुछ बो देते हैं, जैसे भिंडी, पालक वगैरह। तो ये सब तो बोया नहीं, ऊपर छत पे बो रखी है, क्योंकि पापा जी का ऐसा है कि वे एक दो बार खाते हैं फिर <laughs> बोल देते हैं कि नहीं अच्छी नहीं लगती। तो बच्चों के लिए ऊपर से हो जाता है तीसरे चौथे दिन बच्चे खाते हैं। देख लो सबने वो रखी है, थोड़ी थोड़ी जगह है तो ये हमारी है।
अरे नु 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 कह रहा था नु करके नु नहीं कह रहा था नु करके कह रहा था जब हो रहा सिरा लिया। जरा सा बीज था तो एक सा। अरे नु करके बारीक था ना। हाँ जी।
और बस लग गई है मम्मी काटने में, इसको आज खाली कर देंगे खेत को। और बस इसमें खाली करके इसमें जैसे ये तो है नहीं कि इतना बड़ा खेत है कहीं और से पानी आएगा जैसे, तो इसको खाली करके ऐसे ही छिड़क देते हैं पानी बाल्टी वाल्टी से भर के। और बस पापा जी आ गए हैं, टेढ़ा है जो वह सड़क पे खड़ा किया हुआ है, क्योंकि सड़क है यहीं पे, मेन रोड है, मेन रोड पे ही है ये। और बच्चों का भी हो रहा है मनोरंजन, कभी कभी निकलते हैं बेचारे घर से बाहर। तो मैंने ही बोल दिया था, मैं कहा तुम भी चले जाओ वहाँ पे, ज़्यादा दूर नहीं है ये, घर से थोड़ी दूर ही है। तो इधर ये आ गई थी मौसी जी, आंटी जी हैं जो उनकी बहन है, तो ये आ गई थी। तो फिर मैंने आई को भेज दिया था, काफ़ी देर तक बैठी रही, मैं कहा जल्दी आ जाएंगी मम्मी। तो तो वहाँ पे काफ़ी टाइम लगना था, क्योंकि उसको खेत को साफ़ करके और फिर उसको खोद के सारा जो कबाड़ वगैरह होता है वो सारा बाहर निकाल के तब उसको दोबारा बोना था।
तो फिर इसी वजह से मैं ज़्यादा टाइम लग जाएगा और होता भी है, देखो इतनी दूर से आए हैं तो सबसे मिलजुल के जाएँ और हमारे यहाँ पे आए हैं तो अच्छे से होता है मिलना जुलना। तो मम्मी को भेज दिया मैंने बुलाने के लिए तो आ गई थी मम्मी। बाजरा तो काट दिया था मतलब चेरी थी जो, बस उसको पापा जी साफ़ कर रहे थे। तो ये चाय वाय मना कर रही थी ये तो मैंने रूह बना दिया और ये इनका पोता है, ये इनके साथ ही रहता है। कहते हैं ये मतलब अपनी मम्मी का बोल रही थी ये मौसी जी कि अपनी मम्मी का नहीं ज़्यादा वो करता कि रात को भी मेरे पास ही सोता है। मैं कहा अच्छा है, होता है मतलब। तो इनका भी आपस में लगाव है मतलब जब इसको ये अच्छे से लाड प्यार से अच्छे से रखते हैं तो तभी ये इनके पास रहता है। तो जी वे चली गई थी मौसी जी और इनका मतलब जो ये छोटा सा गुड्डा है इनका पोता तो इसके पापा आए हुए थे इसको लेके, मौसी जी को मतलब अपनी मम्मी को लेके। तो वे चली गई हैं अब और टाइम भी काफ़ी हो रहा है और अंदर बैठे हैं ये सावन भैया। तो मैं लगी हूँ झाड़ू लगाने और मम्मी भी अभी जैसे मैं चली गई थी मौसी जी तो वहीं पे चली गई थी मम्मी भी खेत में ही। खेत ही है जब फ़सल वगैरह बो रखी है उसमें, चाहे थोड़ा सा हो पर है खेत ही। तो मम्मी देखने गई थी कितना हुआ है तो शाम का टाइम हो रहा है, वैसे थोड़ी हल्की सी ठंड हो जाती है, फिर भी गर्मी तो रहती है। तो जी बस मैं लगा रही हूँ इधर झाड़ू और दूध का भी टाइम हो गया है तो फिर झाड़ू वाड़ू लगा के घास वास करके फिर मैं निकाल लूँगी दूध। और बस तो जी दूध निकाल लिया था मैंने और मम्मी और भी आ गई थी। और ये जो हमारा गद्दा है इधर गाय के नीचे तो ही पता नहीं कैसे खिसका खिसका के इसको बिल्कुल पीछे मिला देती हैं। तो जब भी इसको ठीक करना होता है पंद्रह बीस दिन में तो इसको गाय को इधर बांधना होता है। और आज तो <laughs> सब लगे हैं। पापा जी भी मतलब बांधते तो पापा जी हैं गाय को तो इसको गद्दे को ठीक करके तो यहीं पे नहला रहे हैं। और देखो चूल्हा है यहाँ पे, गाय को बिल्कुल इधर ही बाँध दिया। चूल्हा ना फोड़ दे गाय, लग रहा है आज तो पक्का फोड़ेगी ये चूल्हा। और ये जो गाय है तो पता ही है इसका पैरों पे हाथ नहीं लगाने देती मैं तो खैर डंडा डुंडा इसको दिखा के लगा देती हूँ, क्योंकि देखो इतना गंदगी ऊपर चढ़ा होता है तो ऐसे तो छोड़ नहीं सकते। तो मैं तो कर ही देती हूँ, ब्रुश से कपड़े धोने वाले ब्रुश से साफ़ कर देती हूँ। तो जी बस मम्मी ने आते ही अपना काम संभाल लिया। <laughs> और मैं लग रही हूँ खाना बनाने में। दूध निकाल लिया था मैंने तो घास नहीं किया था क्योंकि घास पड़ा हुआ था तो मैंने उसमें चोकर लगा लगा लिया। और इधर पापा जी आई हैं आज तो <laughs> दोनों लग रहे हैं। पापा जी नहलाते नहीं, कभी कभार होता है कि पापा जी नहला दे तो ये पापा जी देख रहे हैं कि मैं नहला के देखता हूँ इसको, फिर भी लात मारेगी क्या ये? तो पर इसको तो आदत है मारने की तो मारेगी ये तो। <laughs> तो इनको नहला के आज तो यहीं पे ठंडक मतलब खुला सा भी है, देखो गाय।